नमस्ते, सदावत्सले मातृभूमि, जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सबका technical astra में। शुरू करते हैं आज के डिफेंस समाचारों को। पहली खबर की बात करते हैं तो वो LAC से आ रही है। भारत ने अब चीन के खिलाफ एक बड़ी तैयारी शुरू कर दी है। बता दें कि भारत ने लद्दाख में चीन से लगी सीमा पर राफेल लड़ाकू विमानों को तैनात कर दिया है। LAC पर राफेल विमान तैनात होने से अब चीन की हर गतिविधि पर लगातार निगरानी रखी जा सकेगी। दोनों देशों के बीच सोलह दौर की बातचीत हो चुकी है, लेकिन नतीजा बेनतीजा रहा। इसके अलावा भारत ने एक और रणनीति तैयार कर ली है, जिसमें कहा जा रहा है कि अगले दो से तीन महीनों में दूसरा S four hundred missile air defence system चीन सीमा पर तैनात कर दिया जाएगा, क्योंकि जिस तरीके से लगातार LAC पर चीनी फाइटर जेट घुसपैठ कर रहे हैं, उसका जवाब अब S-400 बेहतर तरीके से दे सकता है। S-400 की तैनातगी से भारतीय वायुसेना चीन के फाइटर जेट, रणनीतिक बॉम्बर, मिसाइल और ड्रोन विमानों को न केवल बहुत दूर से पहचान कर सकती है, बल्कि उन्हें पलक झपकते ही खत्म भी कर देगी। बताया जा रहा है कि दूसरे S-400 स्क्वाड्रन की जहाजों और विमानों के जरिए डिलीवरी रूस से चल रही है। दरअसल चाइना के फाइटर जेट की तैनातगी और उसकी उड़ान लद्दाख और अरुणाचल प्रदेश के कई इलाकों में काफी बढ़ गई है। ऐसे में सिर्फ उसका जवाब S-400 दे सकता है, जिसे अब भारत डिप्लॉय करने जा रहा है। दोस्तों, एक और मैं कारण आपको बताना चाहूंगा कि चीन भारतीय हवाई रक्षा तंत्र को परखने की कोशिश कर रहा है। दरअसल दोस्तों, चीन इस बात को जानना चाहता है कि भारत उसके फाइटर जेट को किस तरीके से जवाब देता है और भारत को प्रतिक्रिया देने में कितना समय लगता है। दोस्तों, चाइना ये भी जानना चाहता है कि भारत कितना अलर्ट है और उसके फाइटर जेट कितनी देर में उड़ते हैं। चीन भारतीय रडार की फ्रिक्वेंसी को भी जानना चाहता है। चीन के इलेक्ट्रॉनिक जासूसी से लैस विमान उनके फाइटर जेट्स के साथ उड़ते हैं। इस दौरान वो भारत के एक्शन के बारे में पता लगाना चाहते हैं। वो ये देखने की कोशिश करते हैं कि दुश्मन सक्रिय है या सोया हुआ है, और चीन हमेशा इस रणनीति को जापान और ताइवान के साथ भी इस्तेमाल करता है। अब उसने भारत के साथ भी ऐसा करना शुरू कर दिया है ताकि भारत के एयर डिफेंस सिस्टम को मैनेज करने वाले जो लोग हैं वो थक जाएं। इसलिए भारत को लगातार यहाँ पर अलर्ट रहना पड़ेगा और बार-बार चाइना को भी इस बात का एहसास कराना होगा कि वो भारतीय एयर स्पेस में ना घुसे। दोस्तों, अगली खबर की बात करते हैं तो वो आ रही है टाटा एडवांस सिस्टम के द्वारा निर्मित क्विक रिएक्शन फाइटिंग व्हीकल को लेकर। बता दें कि टाटा एडवांस सिस्टम के द्वारा निर्मित क्विक रिएक्शन फाइटिंग व्हीकल की आपूर्ति भारतीय सेना को कर दी गई है और इस वाहन के आने से भारतीय सेना की क्षमता काफी बढ़ जाएगी और भविष्य के खतरों से भी भारतीय सेना आसानी से निपट सकती है। दोस्तों, अगली खबर की बात करते हैं तो वो स्वदेशी अनमैन्ड एरियल सिस्टम को लेकर आ रही है। बता दें कि एंड्योर एयर सिस्टम को 135 मिलियन डॉलर का फंड मिला है। साथ ही कंपनी ने कहा कि वो इस फंडिंग के जरिए अपनी ड्रोन निर्माण क्षमता को काफी बढ़ाएगा। साथ ही कंपनी ने कहा कि उन्होंने अपने अनमैन्ड एरियल सिस्टम को DRDO और एनडीआरएफ को भी आपूर्ति की है। इसके अलावा उन्होंने कहा कि एंड्योर ने अपना हॉक नैनो यूएवी को भारतीय स्पेशल फोर्सेस को भी दिया है। इस कंपनी ने दोस्तों हाल ही में अपने विभ्रम ड्रोन का अनावरण किया है, जो कि एक इलेक्ट्रॉनिक संस्करण वाला ड्रोन है, जिसके भारतीय सेना ने परीक्षण भी पूरे कर लिए हैं। दोस्तों, अगली खबर चीन से आ रही है। दरअसल चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग ने भारतीय राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के राष्ट्रपति पद संभालने पर उन्हें बधाई दी है। साथ ही शी जिनपिंग ने कहा कि वे राजनीतिक आपसी विश्वास बढ़ाने, व्यवहारिक सहयोग को गहरा करने और मतभेदों को ठीक से संभालने के लिए उनके साथ काम करने के लिए तैयार है। साथ ही दोनों ही देश एक दूसरे के महत्वपूर्ण पड़ोसी भी हैं। दोस्तों, चीन के राष्ट्रपति का यह बयान ऐसे समय पर आया है जब दोनों देशों का सीमा पर विवाद चल रहा है और शांति और स्थिरता की बात करने वाला चीन अगर खुद अपने आप को शीशे में देखे तो उसको साफ तौर पर उसकी चालाकी उसकी इंक्रोचमेंट की पॉलिसी, उसकी हड़पने की नीति, इसके अलावा कर्ज में फंसाने की नीति, वो सब उसको उसके आईने में दिख जाएगी। इसीलिए सिर्फ मीठी बातें करना वो चाहता है ताकि दुनिया को ये दिखा सके कि भारत और चीन अच्छे दोस्त हैं। अगर ऐसा होता तो सीमा पर विवाद ना चल रहा होता और पिछले ढाई साल से ये तनाव यूं ही ना बना होता। दोस्तों अगली खबर की बात करते हैं तो वो DRDO के very short range air defence system को लेकर आ रही है। बता दें कि DRDO ने सिंगल मैन पैड और radar guided multi launcher mounted units के लिए एक टेंडर जारी किया था। कहा जा रहा है कि आईकॉम लिमिटेड एल वन बिडर के तौर पर चुनी गई है, जिसने सात दशमलव छह तीन करोड़ रुपए की बिड लगाई। दोस्तों बता दें कि DRDO का very short range air defence system IR guided है। इसकी रेंज 6 से 7 किलोमीटर के बीच होगी। बता दें कि मैन पैड्स का इस्तेमाल दुश्मन के यूएवी और हेलीकॉप्टर्स के खिलाफ इस्तेमाल किया जाता है। अगली खबर की बात करते हैं तो भारत सरकार की इंपोर्ट बैन लिस्ट को लेकर आ रही है, जिसमें कहा जा रहा है कि 18 हथियार प्लेटफॉर्म्स को इंपोर्ट बैन लिस्ट में डाल दिया गया है, जिसमें कि long range unmanned aerial vehicle, multi role helicopters, naval gun, light weight tank, guided ammunition bombs, directed energy weapons इस लिस्ट में शामिल है। दोस्तों बता दें कि भारत खुद अपने long range unmanned aerial vehicle और मल्टी रोल हेलीकॉप्टर्स पर काम कर रहा है। इसके अलावा लाइट टैंक की अगर बात करते हैं तो DRDO और एलएनटी दोनों ही मिलकर लाइट टैंक पर काम कर रहे हैं। वहीं 127 एमएम की नेवल गन को DRDO भारतीय नौसेना के साथ मिलकर तैयार कर रहा है। वहीं अगर बात करते हैं डायरेक्टेड एनर्जी वेपन की, तो जिसे इस इंपोर्ट लिस्ट से बाहर कर दिया गया है, उसे DRDO अपने प्रोजेक्ट आदित्य के तहत तैयार कर रहा है। बता दें कि 300 किलोवाट के डायरेक्टेड एनर्जी वेपन का टेस्ट सफल हो चुका है। दोस्तों अगली खबर भारतीय नौसेना से आ रही है। आपको मालूम होगा कि आईएनएस विक्रमादित्य पर आग लग गई थी जब वो अपने सी ट्रायल्स कर रहा था। ऐसे में रिपोर्ट सामने आई है कि रिफिटिंग के दौरान कुछ तकनीकी समस्या आ गई थी, जिसकी वजह से ये आग लगी। वहीं दोस्तों ये भी कहा जा रहा है कि भारतीय नौसेना के इस विमान वाहक पोत यानी कि आईएनएस विक्रमादित्य में अब कई सारे फॉल्ट्स सामने आ रहे हैं, जिसकी वजह से इसकी रिपेयरिंग लगातार की जा रही है। और ऐसा भी कहा जा रहा है कि अगले कुछ महीनों में ये सर्विस से बाहर हो जाएगा। यही वजह है कि दोस्तों भारत को अब अपने आईएनएस विक्रमादित्य, आईएनएस विक्रांत और इसके साथ आईएनएस विशाल को भी, यानी कि जो तीसरा एयरक्राफ्ट कैरियर है, उसकी जरूरत महसूस होने लगी है। क्योंकि दोस्तों दो एयरक्राफ्ट कैरियर हमेशा मोर्चे पर रहेंगे और एक एयरक्राफ्ट कैरियर रिफिट और मेंटेनेंस में रहेगा। इसीलिए तीसरा विमान वाहक पोत बहुत जरूरी हो गया। जिस तरीके से खबर ये आ रही है कि आईएनएस विक्रमादित्य सर्विस से बाहर हो सकता है, तो ये टेंशन की बात है। दोस्तों अगली खबर DRDO से आ रही है। बता दें कि DRDO ने अब कम्युनिकेशन और रडार जैमर, इसके अलावा इलेक्ट्रॉनिक सपोर्ट मेजर इक्विपमेंट पर काम करना शुरू कर दिया है, जो कि DRDO के airborne stand off jammer programme का हिस्सा है। बता दें कि इसके लिए DRDO 6 Bombardier Global 6000 long range business jets को खरीदेगा, जिसका ऑर्डर 2023 में दिया जा सकता है। बता दें कि इस एयरक्राफ्ट को airborne stand off jammer platform में बदला जाएगा और इस एयरक्राफ्ट में कई तरीके के इलेक्ट्रॉनिक पेलोड्स जोड़े जाएंगे, जैसे कि कम्युनिकेशन एंड रडार जैमर और इलेक्ट्रॉनिक सपोर्ट मेजर्स इक्विपमेंट्स, जिससे कि ये दुश्मन और दोस्त की पहचान कर सकता है। और ये एयरबॉर्न स्टैंड ऑफ जैमर भारतीय वायुसेना के फाइटर जेट्स की क्षमता भी बढ़ाएगा, जिससे कि वे सुरक्षित रूप से क्रॉस बॉर्डर ऑपरेशन कर सकेंगे।
अगली खबर की बात करते हैं तो वो आ रही है जियोस न्यूमरेक्स को लेकर। बता दें कि जियोस न्यूमरिक्स ने अपने light weight smart micro munition का प्रस्तुतिकरण भारतीय सेना के सामने किया है। बता दें कि इसकी लंबाई एक मीटर है और इसकी विशेषता यह है कि ये थर्मोबैरिक वॉरहेड और लेजर गाइडेंस के साथ होगा। इसके अलावा ये काफी कम कीमत पर तैयार किया जाएगा। बता दें कि इस तरीके के light weight smart micro munition को अनमैन्ड एरियल व्हीकल और लाइट अटैक एयरक्राफ्ट से लॉन्च किया जा सकता है, ताकि वे हाई प्रिसिशन स्ट्राइक कर सकेंगे दुश्मन के फिक्स्ड और मोबाइल टारगेट्स के खिलाफ, जैसे कि उनके main battle tanks, light armoured vehicles और पर्सनल व्हीकल्स के खिलाफ। दोस्तों अगली खबर की बात करते हैं तो अमेरिका की तरफ से आ रही है। दरअसल अमेरिका के सीनेट ने पेंटागन को कहा है कि अमेरिका भारत के साथ अनमैन्ड एरियल व्हीकल और चौथी और पांचवी पीढ़ी के एयरक्राफ्ट पर भारत के साथ सहयोग करे। इसके अलावा सीनेट ने कहा कि उभरती हुई तकनीकी मुद्दों पर भी अमेरिका को भारत के साथ काम करना शुरू कर देना चाहिए। बता दें कि लॉकहीड मार्टिन ने भारत के एमआरएफए टेंडर के तहत अपने एफ सोलह फाइटर जेट की पेशकश कर रखी है, जिसे भारत नहीं खरीदने वाला, क्योंकि फ्रांस का राफेल इस वक्त सबसे आगे चल रहा है। बता दें कि नेशनल डिफेंस अथॉरिटी ने कहा है कि पेंटागन को भारत के साथ अब अमेरिका के जो टॉप प्रोडक्ट्स हैं उनको लेकर बात करनी शुरू कर देनी चाहिए, जैसे कि F-35A fifth generation का स्टेल्थ एयरक्राफ्ट, क्योंकि अमेरिका जानता है कि भारत ना तो उनके एफ फिफ्टीन ई एक्स को लेगा और ना ही उनके एफ सोलह और एफ इक्कीस को। इसीलिए अब भारत के साथ F-35A को लोकल असेंबली के साथ पेश करना चाहिए। बता दें कि F-35A की पर यूनिट जो कॉस्ट है वो पिछले कुछ सालों में घट रही है, क्योंकि इस विमान का उत्पादन काफी तेजी से हो रहा है। और साथ ही ये भी कहा जा रहा है कि इसकी जो ऑपरेटिंग कॉस्ट है वो आने वाले कुछ समय में बिल्कुल उतनी ही हो जाएगी जितनी की एफ फिफ्टीन की है। दोस्तों अगली खबर अमेरिका से ही आ रही है। अमेरिका और चीन के बीच दुश्मनी लगातार बढ़ रही है। दोनों ही देश अंतरिक्ष से लेकर सागर तक आपस में भिड़े हुए हैं। इस बीच अमेरिका के सबसे बड़े सैन्य अधिकारी जनरल मार्क मिले ने चेतावनी देते हुए कहा कि चीनी सेना पिछले पांच सालों में काफी अधिक आक्रामक और खतरनाक हो गई है। बता दें कि जनरल मार्क अमेरिका के chairman of joint chief of staff हैं। वर्तमान में वो इंडो पैसिफिक की यात्रा पर हैं। उन्होंने इंडोनेशिया के कार्यक्रम के दौरान कहा कि प्रशांत महासागर के क्षेत्र में चीनी विमानों और जहाजों की अमेरिका और उनके अन्य सहयोगी बलों के साथ इंटरसेप्ट जो संख्या है वो काफी बड़ी है। इसके अलावा उन्होंने कहा कि साथ ही जनरल मार्क ने कहा कि चीनी सेना हवा, समुद्र और अन्य क्षेत्रों में काफी अधिक आक्रामक हो गई है। साथ ही उन्होंने कहा कि चीनी जहाज और युद्धपोत अमेरिकी जहाजों के काफी पास तक आकर असुरक्षित माहौल पैदा कर रहे हैं। दोस्तों इस बात से आप साफ तौर पर समझ सकते हैं कि अमेरिका जैसा देश चाइना की नौसेना से काफी घबरा रहा है, क्योंकि चाइना ने बड़ी संख्या में अपनी नौसेना को ताकतवर बना दिया है। ऐसे में दोस्तों आपको क्या लगता है, अमेरिका का क्या ये डर है या फिर अमेरिका की कोई रणनीति? कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। तो दोस्तों ये थे अभी तक के टॉप डिफेंस और स्पेस अपडेट। वीडियो के सामने कोई प्रश्न, जवाब आपका कोई सवाल है कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर पूछ सकते हैं। मिलता नई जानकारी के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।